सुमन निटिंग क्रिएशन में आप सबका स्वागत है। तो आओ चलिए देखें, आज मैंने एक पंद्रह साल की लड़की के लिए फ्रॉक टॉप बनाया जो जीन्स के ऊपर पहना जाएगा। तो आगे देखते हैं। तो आगे देखें तो मैंने किस तरीके से बनाया, मैं आप लोगों को बताती हूँ। मैं इसे बनाते हुए नहीं दिखा पाई क्योंकि मुझे सेम ऐसी एक और बनाना है, तो मैं उसमें बताऊंगी आपको अगली वीडियो में कि मैंने किस तरीके से बनाया। तो इसमें मैंने 140 चेनें डाली हैं। 140 चेन डाल के मैंने पहले ये इस तरीके से बनाया, पीछे का हिस्सा और आगे का। यहाँ से मैंने ये यहाँ से घटा के ले गई मैं साइड में से। यहाँ पे मैंने पहले एक दो तीन चार, चार तक तो मैंने प्लेन बनाया, चार डिब्बी तक प्लेन बनाया, कोई फंदा नहीं घटाया। उसके बाद मैं यहाँ से फंदे घटाते हुए ले गई। अब जब मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगी, दूसरा स्वेटर बनाऊंगी, तो उसमें मैं बताऊंगी कि मैंने किस तरीके से घटाए हैं ये। उसके बाद मैंने बॉर्डर उठाया बाद में। तो पहले ये बना के फिर मैंने मुड्डे के हिसाब तक जितना लंबा मुझे चाहिए तो यहाँ से मुझे आर्म होल तक इतना बनाया। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो हिस्से कर लिए थे, एक आगे का और एक पीछे का हिस्सा। जब मेरा ये पूरा तैयार हो गया उसके बाद मैंने ये अंदर से यहाँ से एक हिस्सा और उठाया, यहाँ से मैंने एक हिस्सा और उठाया, तो जो हिस्सा इसके पीछे से देखो यहाँ से ये पीछे ये डबल आ रहा है, तो फिर मैं यहाँ से जो मैंने उठाया है उसको भी फिर मैंने उतने जितने फंदे मेरे ऊपर थे उसी हिसाब से मैंने फंदे लिए हैं। आपने अपने हिसाब से फंदे लेने। तो मैं ये बना रही हूँ चौदह पंद्रह साल की लड़की के लिए। तो आप जितना बड़ा बनाओगे, जितने बड़े बच्चे का बनाओगे उस हिसाब से फंदे लोगे। तो देखो मैंने ये फंदे उठाए और इस पर भी मैंने तीन चार लाइन तक मैंने प्लेन बनाया, कोई फंदा नहीं घटाया। उसके बाद मैंने इस साइड से ये फंदा घटाया ताकि मेरी गले की सेफ इस तरीके से आ जाए। अब यहाँ पे मैं आप बटन भी लगा सकते हो, मैंने बटन नहीं लगाया क्योंकि मैं थोड़ा सा अलग टाइप का बना रही थी। तो ऐसे यहाँ पे मैंने डोरी बना के ये सुंदर भी लगता है और बड़ी बच्ची है तो फूल नहीं बना रही हूँ, छोटे बच्चे के लिए आप यहाँ पे फूल भी बना सकते हो। तो इस तरीके से मैंने दो यहाँ पे दो डोरी इधर बना ली, दो डोरी इधर बना ली, तो दोनों तरफ से डोरी बना के मैंने इसको बनाया। अब यहाँ से फिर मैंने दो लाइन गले के लिए फिर बाद में तैयार कराया। पहले मैंने डोरी बना ली, फिर मैं यहाँ से सिंगल क्रोशे बना के मैंने सिंगल क्रोशे से बनाई। तो आप इसको चौड़ा और बनाना चाहते हो तो चौड़ा और बना लो। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ दो लाइन बनाई और उसके बाद मैंने डोरी बना ली। और नीचे वाले हिस्से में भी मैंने यहाँ पे सिर्फ दो बार बनाया, फिर मैंने डोरी बना ली। तो आप अपने हिसाब से बनाएगा जितने बड़े बच्चे का बनाना है आपको। और मैंने तो ये पंद्रह साल के बच्चे का बनाया, तो ये पंद्रह से अठारह साल तक के बच्चे का ये टॉप है, ये जीन्स के ऊपर पहनने वाला। तो ये फ्रॉक टाइप का है इस तरीके से।
तो आप इससे लंबा भी बना सकते हो, आपको लंबा चाहिए। तो हमने छोटा सा बनाया, तो इसमें मैंने लाइन बनाई। तो देखो पहले मैंने यहाँ पे जब मैंने नीचे को जब ऊपर का तैयार हो गया, मैंने नीचे को बनाया, तो उसके बाद मैंने यहाँ पे पहले एक लाइन मैंने प्लेन बना ली थी, हर इसमें मैंने डबल क्रोशिया बनाया। उसके बाद मैंने फिर बीच में एक एक चेन लिए और चार डबल क्रोशिया बीच में एक चेन, फिर चार डबल क्रोशिया एक चेन, फिर चार डबल क्रोशिया फिर एक चेन। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया दो चेन बनाई। तो फिर मैंने एक दो तीन चार, चार डबल, चार लाइन तक मैंने तीन डबल क्रोशिया और दो चेन बनाए। फिर मैंने ती, तीन डबल क्रोशिया और दो चेन बनाई। फिर यहाँ पे मैंने चार डबल क्रोशिया, फिर पूरे में मैंने चार डबल क्रोशिया बनाए। तो यहाँ पे मेरा काफ़ी बड़ा था, नहीं तो मैं आगे पांच डबल क्रोशिया भी बनाती, लेकिन ये काफ़ी घेरा काफ़ी था तो फिर ज़्यादा, तो यहाँ पे फिर मैंने इसलिए ज़्यादा झोल ना आए, वैसे झोल अच्छा लगता है पर बहुत ज़्यादा आ रहा था, तो इसलिए मैंने यहाँ से सिर्फ चार डबल क्रोशिया तक ही बनाया। ये मेरा नीचे को बनाया तो मैंने सिर्फ चार डबल क्रोशिया और बीच में दो चेन बनाई। तो आप पांच डबल क्रोशिया दो चेन भी बना सकते हो, फिर जितना घेर आपको चाहिए ज़्यादा। तो ये काफ़ी बड़ा घेर है, ये बहुत बड़ा है, तो इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं बनाया। अगर आपके यहाँ पे फंदे कम उठते हैं तो आप यहाँ पे बढ़ाने के लिए जल्दी बनाए। मैंने जैसे एक दो तीन चार, चार बारी बनाया मैंने चार डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन चार, चार बारी फिर मैंने तीन डबल क्रोशिया बनाया। फिर उसके बाद मैंने एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बारी मैंने चार डबल क्रोशिया बनाया। तो आप अपने हिसाब से बनाना, आपको ज़्यादा चाहिए, क्योंकि जब हम यहाँ पे ज़्यादा डबल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे, जैसे हमने चार पहले बनाए तो फिर चार बनाए, फिर तीन ही बार बनाया, फिर हमने चार बारी तीन डबल क्रोशिया बनाया, फिर चार बार, तो उतना हमारा घेर फैलता हुआ जाएगा, तो इतना काफ़ी चौड़ा होता जाएगा। तो इसलिए मैंने, मेरा तो काफ़ी था, तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा आइडिया लगा लेना कि आपको कितना बड़ा चाहिए। तो देखो ये अभी मैं बता देती हूँ कि तोल में कि कितने में मेरा ये बन गया। अब बाजू भी, भी मैंने जब यहाँ आर्म होल घटा रखा था तो यहीं से मैंने बाजू बनाया, तो बाजू मेरे गोल बनी है कि इसमें कोई सिलाई नहीं होती है। तो बाजू बहुत लंबी नहीं बनाई और बहुत छोटी भी नहीं है, कोहनी तक है बाजू। इसके आगे भी फिर मैंने फ्रिल बनाया इस तरीके का, देखो। तो ये भी मेरा पहले, सबसे पहले मैंने जब यहाँ पे मैंने यहाँ तक ले आई थी, ये तीन डबल क्रोशिया वाला है मेरा और बीच में एक चेन वाला है जो मैंने यहाँ बनाया, जो मैंने इसमें ऊपर इसकी चोली में बनाया तो वही मैंने बाजू में भी बनाया। तो इसमें मैंने बनाया, पहले मैंने चार डबल क्रोशिया एक चेन, फिर चार चार डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर चार डबल क्रोशिया दो चेनें बनाई हैं। फिर मैंने यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाई, दो चेन बनाई, फिर तीन डबल क्रोशिया दो चेन बनाई, फिर तीन डबल क्रोशिया तीन चेन बनाई, फिर यहाँ पे मैंने एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। लास्ट में भी फिर मैंने चार डबल क्रोशिया बनाई और यहाँ पे मैंने तीन चेन बना रखे हैं बीच में, ताकि ये बाजू फ्रिल जैसा लगे। तो ये एकदम से अच्छा सा लग रहा है, काफ़ी खुला खुला फ्रिल लग रहा है। तो मैं पहना के भी दिखा दूँगी तो वीडियो में डाल दूँगी कि किस तरीके से लग रहा है। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा मेरा चैनल तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो इसको मैं यहीं समाप्त करती हूँ और अगली वीडियो में मैं बनाना बताऊँगी कि मैंने किस तरीके से बनाया और सेम कलर में बनाऊँगी। मैं डिज़ाइन देखती हूँ, चेंज करती हूँ तो तब भी बताऊँगी और सेम बनाया तो तो भी बताऊँगी। तो आप लोग अगली वीडियो का इंतज़ार करिए, तब तक के लिए बाय बाय। तो ये मैंने नौ नंबर के क्रोशिया से बनाया है और थ्री प्लाई की ऊन से बनाया है। तो मैं आगे इसका वज़न भी बता देती हूँ कि कितने ग्राम में बन गया। तो ये चार सौ छियासी ग्राम में, 500 ग्राम में ये तैयार हो गया। तो ये काफ़ी लेंथ इसकी काफ़ी अच्छी है। तो मैं जब इसी कलर में मैं दूसरा बनाऊंगी तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगी कि कैसे मैंने कहाँ से शुरू करा था, कहाँ पे ख़त्म हुआ था। तो thank you, like share ज़रूर करिएगा।